प्रस्तुत वीडियो में हम यह जानेंगे कि बालक या बालिका का अन्नप्राशन संस्कार कब करना चाहिए। वीडियो को पूरा देखिएगा। चैनल पर यदि आप नए हैं तो सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लीजिएगा तथा अन्य लोगों को शेयर करना मत भूलिएगा। घर में जब बालक या बालिका का जन्म होता है तो उन्हें किस दिन किस महीने में सबसे पहला अन्न खिलाया जाए, इसकी क्या विधि है, इसके बारे में हमें अवश्य जानना चाहिए। बच्चों में संस्कार देना अति आवश्यक है, जिससे उनमें मानसिक, शारीरिक और आध्यात्मिक विकास होता है। हमारे चैनल पर सभी संस्कारों के मुहूर्त की भी वीडियो उपलब्ध कराई जाती है, आप अवश्य देखें। आइए अन्नप्राशन संस्कार कब करें, क्या विधि होती है, क्या मुहूर्त होता है, इसके बारे में जानते हैं। कहा गया है, षष्ठे अष्टमे दशमे द्वादशे वा मासे पूर्णे वत्सरे वा पुंसोन्नप्राशनम, अर्थात बालक का अन्नप्राशन छठवें महीने में, आठवें, दसवें, बारहवें महीने में या जिस दिन वर्ष पूर्ण हो उस दिन करना चाहिए। पंचम सप्तम नवम मासेषु स्त्रीणाम, अर्थात पांचवें, सातवें या नौवें महीने में बालिका का अन्नप्राशन करना चाहिए। द्वितीया च तृतीया च पंचमी सप्तमी तथा त्रयोदशी च दशमी प्राशने तिथया शुभा। द्वितीया, तृतीया, पंचमी, सप्तमी, दशमी तथा त्रयोदशी तिथि में अन्नप्राशन करना चाहिए। बुधवार, गुरुवार और शुक्रवार का दिन शुभ बतलाया गया है। किन्हीं के मत से सोमवार और रविवार को भी अन्नप्राशन कहा गया है। अश्विनी, रोहिणी, मृगशिरा, पुनर्वसु, पुष्य, तीनों उत्तरा, हस्त, चित्रा, स्वाति, अनुराधा, श्रवण, धनिष्ठा और रेवती, इन नक्षत्रों में अन्नप्राशन शुभ बतलाया गया है। कुछ विद्वानों के मत से जन्म के नक्षत्र में अन्नप्राशन करने का निषेध बतलाया गया है, अर्थात जो जन्म का नक्षत्र है उसमें अन्नप्राशन न करें। विष्णु, शिव, सोम, सूर्य, दिक्पाल, भूमि, दिशा और ब्राह्मणों की विधि विधान से पूजा करके माता के गोद में बैठे हुए बालक को कांसे या स्वर्ण के पात्र में रखी हुई मधु, दही, घी से मिली हुई खीर को सर्वप्रथम खिलाना चाहिए। अर्थात देवताओं की सर्वप्रथम पूजा करे, खीर बनावे, खीर में थोड़ा सा मधु, दही, घी, मधुपर्क मिलाकर कांसे या सोने के बर्तन में रखकर उसी पात्र से प्राशन कराना चाहिए।
इस दिन सूर्यावलोकन आदि कार्य भी कर सकते हैं और जीविका परीक्षण भी कर सकते हैं। अन्नप्राशन के बाद बालक का जीविका परीक्षण भी कराना चाहिए। बालक के चारों तरफ शिल्प, वस्तु, शास्त्र, अस्त्र आदि रखना चाहिए। बालक अपने आप सबसे पहले जिस वस्तु को स्वतः स्पर्श करे उसी वस्तु से बालक की जीविका समझना चाहिए। अन्नप्राशन में खरमास, मलमास, गुरु शुक्र अस्त आदि का दोष नहीं बतलाया गया है, परंतु यदि चाहें तो इसका विचार करके शुभ समय में ही अन्नप्राशन कर सकते हैं। आशा है वीडियो आपके लिए उपयोगी होगी। अन्य लोगों को शेयर जरूर करिएगा, कमेंट करके बतलाइएगा। प्रामाणिक व्रत पर्व त्योहार, ज्योतिष, वास्तु तथा ग्रह बाधा निवारण संबंधी जानकारियों के लिए बने रहें हमारे साथ। नमस्कार, जय विश्वनाथ।